हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का। मैं आपका भाई विकास मल्होत्रा और आप देख रहे हैं विकास मल्होत्रा ऑफिशियल। आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे और आप सभी लोगों की दुआओं से आपका भाई विकास मल्होत्रा भी बिल्कुल ठीक है। क्या होता है दोस्तों कि जब भी हम कभी कंप्यूटर एप्लीकेशंस की बात करते हैं, कंप्यूटर एक्टिविटीज़ की बात करते हैं या कंप्यूटर पर काम करने की बात करते हैं तो उसमें एम एस ऑफिस बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। एम एस ऑफिस की जो एप्लीकेशन है जैसे वर्ड, excel, पावर पॉइंट, उन पर बहुत ज़्यादा काम होता है जब भी हम कंप्यूटर पर काम करते हैं, चाहे हम एक स्टूडेंट हैं या फिर हम एक एम्प्लॉई हैं या फिर एक बिजनेसमैन हैं। जो भी हमारे को काम करना होता है उसमें बहुत ज़्यादा जो यूज़ होता है वो इन तीन एप्लीकेशन का होता है। आप मेरी पिछली वीडियोस देखेंगे, मैंने excel के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं। जब भी हम excel की बात करते हैं दोस्तों, चाहे हम स्टूडेंट हैं या फिर अगर हम एक इंटरव्यू देने भी जाते हैं और excel के बारे में बात होती है तो दो चीज़ें एम्प्लॉयर हमेशा पूछता है, भाई pivottable आता है या Vlookup आता है। आप मेरे पिछले वीडियोस देखेंगे, मैंने pivottable के ऊपर आपको वीडियो बनाकर दिया है जिसमें मैंने ये समझाया है कि pivottable कैसे बनता है, उसका यूज़ कैसे होता है और उसकी डिज़ाइनिंग कैसे होती है। इसके अलावा मैंने एक Vlookup के ऊपर भी एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने Vlookup basics के बारे में बताया है और Vlookup with concatenate कैसे यूज़ किया जाता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि Vlookup का यूज़ Match Function के साथ कैसे होता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको ज़रा ध्यान से देखिएगा। साथ में मैं Transpose function के बारे में बताऊंगा और साथ में एक फंक्शन और है Text to Column, इसकी डिटेल्स के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा दोस्तों, एंड तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। आप अपने सुझाव, अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अगर आप मेरे वीडियो पर न्यू विजिटर हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन दे रखा है, प्लीज़ उसको दबाकर मेरे चैनल विकास मल्होत्रा ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि मैंने कुछ एक डेटा ले रखा है। आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे देख सकते हैं स्प्रेडशीट के ऊपर कि यहाँ पर स्टूडेंट के नेम दे रखे हैं और यहाँ पे कुछ सब्जेक्ट्स दे रखे हैं, मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और उनके नंबर दे रखे हैं। वैसे तो आप कोई भी डेटाबेस ले सकते हैं, अगर आप एक एम्प्लॉई हैं तो आप एम्प्लॉय का डेटाबेस ले सकते हैं या कोई और भी डेटाबेस ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए एक कुछ एक डेटा लिया है जहाँ पे स्टूडेंट के नाम है और उनके कुछ नंबर दे रखे हैं। तो यहाँ पे हमारे को लगाना है Vlookup के साथ match function, basically two way lookup करना है कि मैं चाहता हूँ कि किसी एक स्टूडेंट के नाम के उसके सब्जेक्ट में कितने मार्क्स थे ये फाइंड आउट ईजिली हो जाए। तो उसके लिए हम सबसे पहले, जैसे कि आप देख सकते हैं, हम यहाँ पर लगाएंगे दो लिस्ट ताकि हम डेटा को सिलेक्ट कर सकें। उसके लिए हम जाएंगे डेटा में, then हम जाएंगे डेटा वैलिडेशन में और यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे लिस्ट और उसके बाद हम सिलेक्ट करेंगे सोर्स। पहले हमारे को स्टूडेंट के नाम दिखाने हैं तो हम सारे स्टूडेंट के नाम सिलेक्ट करके ओके कर देंगे।
यहाँ पे लिस्ट ड्रॉप डाउन आ गया है, इसको हम थोड़ा कलर कर देते हैं। नेक्स्ट हम सब्जेक्ट का लिस्ट लेंगे, अगेन डेटा में जाएंगे, वही डेटा वैलिडेशन, लिस्ट को सिलेक्ट करके सोर्स सिलेक्ट करेंगे। अब हमारा सोर्स है ये सब्जेक्ट, तो ये चारों सब्जेक्ट सिलेक्ट करके ओके कर दिया। इसको भी मैं कलर कर देता हूँ। अब हमारे को यहाँ पे रिजल्ट दिखाना है, तो एक कॉलम और ले लेते हैं, ऊपर लिख लेते हैं रिजल्ट। तो बेसिकली क्या होगा कि मैं स्टूडेंट सेलेक्ट करूंगा, सब्जेक्ट सेलेक्ट करूंगा, उसका नंबर सामने आ जाएगा। जैसे मैंने संजना सेलेक्ट करा, केमिस्ट्री सेलेक्ट करा, तो इसका यहाँ पे नंबर आ जाना चाहिए। तो इसके लिए लगाएंगे हम फॉर्मूला। हमारा फॉर्मूला क्या है दोस्तों, again is equal to V lookup, bracket शुरू, लुकअप वैल्यू क्या होगी, सबसे पहले हम नाम को सर्च करेंगे, तो इसको हमने सेलेक्ट कर लिया, ओके, कॉमा, ओके। अब हमारा टेबल एरे क्या होगा, मतलब ये पूरा हम जो इसका टेबल है वो सिलेक्ट करेंगे, इसमें से वो वैल्यू उठाएगा और यहाँ पे हम डॉलर का साइन दे देंगे, एक ए से पहले और एक ए के बाद। सिमिलरली ई से पहले भी और ई के बाद भी डॉलर का साइन लगेगा। फाइन, तो ये हो गया। अब कॉमा, अब हम लगाएंगे Match Function, क्योंकि हमारे को स्टूडेंट नेम मैच कराना है सब्जेक्ट के साथ। तो ये हमारा लुकअप वैल्यू है। अब लुकअप एरे क्या होगा, ये होंगे हमारे सब्जेक्ट की वाली जो लाइन है, इसको पूरा सिलेक्ट कर लेंगे और इसमें भी सिमिलरली वैसे ही हम डॉलर लगाएंगे। ठीक है। अब इसके बाद हमारे को जैसे ये फॉर्मूला आप देख सकते थे, is equal to exact match कराना है तो ज़ीरो ब्रैकेट बंद मैच वाला, फिर कॉमा ज़ीरो, फिर Vlookup वाला ब्रैकेट बंद एंड एंटर। आप देख सकते हैं कि इस रिजल्ट आपके सामने आया है। इसको थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं। सपोज मैंने आनंद को सिलेक्ट करा और ये देखना चाहा कि बायोलॉजी में उसके कितने नंबर हैं, तो 77 शो कर रहा है। इसको वेरीफाई कर लीजिए, आनंद के बायोलॉजी में 77 नंबर आ रहे हैं, यानी ये मैच कर रहा है, वर्क कर रहा है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं जो कि फिजिक्स में 57 नंबर ये दिखा रहा है, तो दैट मीन्स जो हमारा ये है और 57 नंबर फिजिक्स में एक्यूरेट है। तो इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल वर्क कर रहा है Vlookup with match. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, प्लीज़ इसे अच्छी तरह समझिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों ट्रांसपोज की। आपके सामने कुछ डेटा दे रखा है, ये है वर्टिकल रूप में, इसको हॉरिजॉन्टल ट्रांसफ़र करना है। मतलब कि आपके सामने डेटा दे रखा है कॉलम वाइज, इसको एडजस्ट करना है रो वाइज। तो इसके लिए हम लगाएंगे ट्रांसपोज का फॉर्मूला। यहाँ पे नाम दे रखा है, इसके आगे चार कॉलम है, इसमें इनके नंबर दे रखे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छः डेटा मैंने लिया है, तो उसके अकॉर्डिंगली हम छः सेल को सिलेक्ट करेंगे। आगे कॉलम में जो डेटा है वो चार कॉलम में है, उसके अकॉर्डिंगली नीचे हम चार बार सिलेक्ट करेंगे। अब फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला क्या है, इक्वल टू ट्रांसपोज, ब्रैकेट शुरू, कंट्रोल, जैसे ही हमने सेलेक्ट कर लिया, control plus shift plus enter, और जैसे ही आप ये करेंगे आप देख सकते हैं आपका जो कॉलम वाला डेटा है वो रो वाइज आ गया है। अब बात करते हैं दोस्तों हम अपने अगले पॉइंट Text to Column की। क्या होता है दोस्तों कि आपके पास एक सेल में कुछ डेटा पड़ा है, वो डेटा आपको थोड़ा-थोड़ा दूसरे सेल में डिवाइड करना है। जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ my YouTube channel name is Vikas Malhotra official V M O. अब क्या है कि ये पूरी की पूरी लाइन का जितने अल्फ़ाबेट्स हैं एक सेल में हैं, इसके कुछ जो बाकी के वर्ड हैं जैसे यूट्यूब चैनल नेम, वो आपको अलग-अलग सेल में B C D E accordingly उसमें उनको डिवाइड करना है। तो ये बेसिकली कई बार क्या होता है कि कई सारा डेटा एक साथ मर्ज होता है, तो आपको उसको डिफरेंट डिफरेंट सेल में लेना होता है, तो उसके लिए हम Text to Column का यूज़ करते हैं। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे शुरुआत वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे, डेटा में जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ मैंने सेलेक्ट कर लिया, डेटा में जाके आप Text to Column करेंगे, यहाँ पे आप करेंगे डिलिमिटेड, देन नेक्स्ट। यहाँ पे आप देखिए कि स्पेस का ऑप्शन अवेलेबल है, इसको हम सिलेक्ट करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारे पास माई के बाद स्पेस है, यूट्यूब के बाद स्पेस है। इसके बाद हम करेंगे और नीचे आप प्रीव्यू में देख सकते हैं ये अलग-अलग सेल में आ गया है। तो अब हम इसको ओके फिनिश करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर हर एक सिंगल वर्ड एक सिंगल सेल में आ गया है। तो बेसिकली Text to Column का काम क्या होता है कि आपके पास अगर एक सेल में डिफरेंट डिफरेंट डेटा है, उसको अलग-अलग सेल में मूव करवाना है, तो आप उसे ईजिली Text to Column से करवा सकते हैं।